तो इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Sainik School के बारे में। Sainik School के बारे में छोटी से छोटी चीज बताऊंगा और इन जनरल पर्सपेक्टिव दूंगा कि Sainik School है क्या। अगर आप Class 6 के लिए तैयारी कर रहे हो या फिर क्लास 9th के entrance exam के लिए तैयारी कर रहे हो या फिर आप एक गार्जियन हो जो अपने बच्चे को एडमिशन दिलाना चाहता है Sainik School में, तो आपके लिए ये वीडियो है। स्टार्ट करेंगे सबसे पहले Sainik School का देखेंगे कि क्या चीज़ है आखिर Sainik School, Sainik School में अपने बच्चे को क्यों डालना चाहिए, मीडियम ऑफ स्टडी क्या है, Sainik School में पढ़ाई किस माध्यम में होती है, कितने Sainik School हैं और कितनी सीटें Sainik School में होती हैं। फीस स्ट्रक्चर के बारे में बताऊंगा, entrance exam का पूरा प्रोसीजर बताऊंगा, मतलब स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताऊंगा कि कैसे इसमें एडमिशन आप ले सकते हो। एग्जाम पैटर्न एंड सिलेबस के बारे में बताऊंगा, दोनों के बारे में बात करूंगा, Class 6 के बारे में भी और क्लास 9th के बारे में भी। दोनों क्लास में एडमिशन होते हैं Sainik School में, तो इन दोनों के बारे में, के बारे में बात करूंगा आपसे। एलिजिबिलिटी के बारे में बात करूंगा, रिजर्वेशन, फैसिलिटीज एंड सिक्योरिटी। तो ये सारे पॉइंट्स हम लोग कवर करने वाले हैं। But before diving, diving into the video, आपको बता दूं कि drone school का ऐप हमारा प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसमें Sainik School का आपको कोर्स मिल जाएगा, स्टोर पे जाना और यहाँ पे देखो पहले ही पेज पे स्टोर वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा Sainik School का कंप्लीट कोर्स। तो यहाँ से आप Sainik School की तैयारी कर सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहली बात तो ये कि Sainik School है क्या। आप सभी जानते हो, जो मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर हैं उन्हें पता है कि हम इस चैनल पर नवोदय विद्यालय की तैयारी करवाते हैं। नवोदय विद्यालय से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस डाल रखे हैं, चाहे वो इन्फॉर्मेशन की वीडियो हो, चाहे वो पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो हो, चाहे वो स्ट्रेटेजी से रिलेटेड वीडियो हो, बहुत सारी चीज़ें हम लोग डाल डालते रहते हैं रेगुलर बेसिस पे नवोदय विद्यालय के बारे में। ठीक है, तो नवोदय विद्यालय आप जैसा कि आपको पता है कि पूरा एक सिस्टम ऑफ स्कूल्स है, है ना, मतलब पूरे भारत में नवोदय विद्यालय फैला हुआ है, हर एक जिले में नवोदय विद्यालय है। ठीक उसी प्रकार से Sainik School भी एक सिस्टम ऑफ स्कूल है, एक आवासीय विद्यालयों की पूरी श्रृंखला है, यानी कि रेसिडेंशियल स्कूल का एक पूरा पूरा सिस्टम है। ये हर एक जिले में तो नहीं है, लेकिन आप मान के चलो कि लगभग हर एक राज्य में है। लगभग इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कुछ राज्यों में नहीं है, चार ऐसे राज्य हैं जिनमें Sainik School नहीं है, बताऊंगा आगे वीडियो में। लेकिन ये चार राज्यों में नहीं है, लगभग हर राज्य में Sainik School है। किसी किसी राज्य में दो भी हैं, किसी किसी राज्य में तीन भी है। उत्तर प्रदेश में ही देख लो आप, तीन Sainik School हैं। और एक को मैं छोड़ के बात कर रहा हूं ना, क्योंकि एक जो Sainik School है उत्तर प्रदेश में लखनऊ, वो Sainik School स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है। अगर उसको छोड़ दिया जाए तो तीन है, उसको लेकर के चार है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे आगे। Sainik School कुल मिलाकर के बात यह है कि एक आवासीय विद्यालय है जिसमें ये पूरा एक स्कूल है, सिस्टम स्कूल है, जिसमें बहुत ही ऊंचे दर्जे की शिक्षा दी जाती है Sainik School में। ठीक है, तो इसमें जो पढ़ाई का माध्यम है वो English medium है। लेकिन क्या गुरुजी, ये English medium माध्यम है तो उसमें और भी रीजनल लैंग्वेज की पढ़ाई नहीं होती है? होती है पढ़ाई, इसके बारे में बात करेंगे, आगे बात करेंगे। देखो इनका जो मेन उद्देश्य है, जो एम है, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में बच्चों को भेजना होता है। नाम से ही बताया कि Sainik School है ना भाई साहब, Sainik School है तो इसमें प्रिपरेशन भी इसी लेवल की ऐसी ही कराई जाती है कि बच्चे जो है आगे चल करके इन फोर्सेस को ज्वाइन कर पाए। ठीक है।
कुछ ऐसा उनके अंदर क्वालिटी डेवलप किया जाता है। तो इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं, देखो 1962 में आपको याद है कि इंडो चाइना वॉर हुआ था, है ना? उससे एक साल पहले यानी कि 1961 में उस समय अपने डिफेंस मिनिस्टर थे वी के कृष्णन मेनन। तो वी के कृष्णा मेनन के, के दिमाग में ये थॉट आया। देखो होता क्या है कि जो भी हमारे आर्मी पर्सनल हैं, जो भी हमारे सेना में जो जो लोग हैं, जो व्यक्ति हैं, जब उनका ट्रांसफ़र एक जगह से जगह से दूसरी जगह होता है तो होता क्या है कि उनके बच्चों का एजुकेशन जो है, पढ़ाई लिखाई जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। अब यहाँ पे अच्छे स्कूल में उन्होंने दाखिला दिलाया है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि जहाँ वो ट्रांसफ़र होके जाएँ वहाँ भी अच्छे स्कूल्स हों या फिर वहाँ भी उस टाइम पे उस बच्चे का एडमिशन हो पाए। तो ये एक बहुत चिंता वाली बात थी। इसको सॉल्व करने के लिए ये हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर थे इन्होंने ये इस चीज़ की शुरुआत करी, Sainik school की शुरुआत करी। तो 1960 के आसपास जो है ये Sainik school की स्थापना, पहली Sainik school की स्थापना हुई थी लखनऊ में। कहाँ बोलो? लखनऊ में, जो कि उत्तर, इस समय की अगर मैं बात करूं तो वो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के अधीन में आता है, ठीक है। तो 1960 के आसपास जो है Sainik school की स्थापना हुई लखनऊ में। Sainik school को अगर मैं सिर्फ लखनऊ वाले को छोड़ दूं जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा संचालित होता है, तो Sainik school जो है डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत संचालित किया जाता है और Sainik school सोसाइटी द्वारा ये ऑपरेट किया जाता है पूरा का पूरा Sainik school, जो सिस्टम ऑफ Sainik school है वो, ठीक है। अब बात करते हैं भाई, ये तो मैंने आपको बता दिया कि 1960 में पहला Sainik school लखनऊ में हुआ था। चलो अब Sainik school जरूरी क्यों है? देखो बात आती है ना कि Sainik school, Sainik school ही क्यों, बहुत सारे स्कूल हैं, तो Sainik school इसलिए ज़रूरी है क्योंकि discipline is the key. Discipline आप जानते हो कि देखो जहाँ पे हमारे हमारी सेना लड़ रही है, हमारी सेना वहाँ पे युद्धाभ्यास कर रही है, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वहाँ पे जब डिसिप्लिन की कमी आ जाए तो समझ लो हार निश्चित है, आर या पार की लड़ाई होती है। तो discipline is a must. Discipline जो है बच्चों के अंदर कूट कूट के भरा जाता है Sainik school में। शुरुआत से ही ऐसा माहौल मिलता है कि इन्हें इनके अंदर जो है देशभक्ति कूट कूट के भरी हुई, हुई होती है, पंक्चुअल होते हैं टाइम के, एक ओवरऑल पर्सनालिटी का डेवलपमेंट डेवलपमेंट होता है, एक वेल बीइंग का डेवलपमेंट होता है। अगर कोई Sainik school का बंदा आपके सामने खड़ा हो गया तो उसकी पर्सनालिटी देख करके आप कह सकते हो कि भाई ये किसी न किसी बहुत ही प्रीमियर इंस्टीट्यूट का विद्यार्थी जरूर है, ठीक है। तो ऐसी पर्सनालिटी होती है। देखो मेन ऑब्जेक्टिव क्या है ना कि बच्चों को फोर्स में भेजना, बच्चों को ऑफिसर रैंक पे भेजना। लेकिन अब ऐसा नहीं है कि Sainik school में पढ़े हुए सारे बच्चे जो है ऑफिसर रैंक मतलब आर्मी में ही जाते हैं, नेवी नेवी में ही जाते हैं, एयरफोर्स में ही में ही जाते हैं, आई ए एस, आई ई एस, मतलब बहुत सारे फील्ड हैं, मतलब बहुत वैरायटी ऑफ फील्ड्स हैं जिसमें Sainik school के बच्चे जाते हैं, है ना। तो पर्सनालिटी इनकी ऐसी डेवलप हो जाती है कि Sainik school वाले बच्चे कहीं भी पीछे नहीं हटते, इसीलिए Sainik school ज़रूरी है। Sainik school में जो शिक्षा दी जाती है वो काफ़ी ऊंचे दर्जे की शिक्षा दी जाती है। ये पूरी तरह से इंग्लिश माध्यम का स्कूल है, यानी कि इसमें पढ़ाई English medium में होती है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि मैं आपको वीडियो में बताऊंगा आगे कि यहाँ पे जो है क्षेत्रीय भाषा को भी महत्व दिया जाता है। कहने का मतलब ये है कि English medium के साथ साथ जैसे अगर आप अगर आप हैदराबाद में हैं तो तेलुगु आपको पढ़ाया जाएगा, अगर आप बैंगलोर में हैं तो कन्नड़ पढ़ाई जाएगी आपको, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि क्षेत्रीय भाषा को भी वरीयता दी जाती है यहाँ पे, और क्षेत्रीय भाषा की भी पढ़ाई की जाती है, कराई जाती है, ठीक है। Sainik school का ये ये खासियत जो है। कितने Sainik school हैं? देखो कुल मिलाकर के जो है पूरे इंडिया में 33 Sainik School हैं, 33 Sainik School हैं कुल मिलाकर के। लेकिन प्लस वन लखनऊ का जो Sainik School है इसको मैं इसमें नहीं जोड़ रहा हूं। 33 Sainik School वो है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में जिनको संचालित किया जाता है, जो Sainik School सोसाइटी के द्वारा संचालित होते हैं वो 33 है। बाकी एक ये लखनऊ वाला Sainik School जो है ना, इसको उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट संचालित करती है, यानी कि ये यूपी गवर्नमेंट के अधीन काम करता है, ठीक है। तो ये हो गया कि कितना Sainik School है। बाकी देख लो ये मेघालय, सिक्किम, तेलंगाना, त्रिपुरा, ये चार राज्य जो ऐसे हैं ना जिनमें Sainik School नहीं है। मैंने बोला था ना आपको कि सारे राज्यों में नहीं है, लेकिन लगभग हर राज्य में है, इन चार राज्यों को छोड़ दिया जाए तो, तो Sainik School इन सभी राज्यों में है। अब कितनी सीट्स होती हैं, देखो Sainik School में सिक्स क्लास में जो सीट्स होती हैं वो वेरिएबल होती हैं, नाइन्थ क्लास में भी नंबर ऑफ सीट्स जो होती हैं वो वेरिएबल होती हैं। कहने का मतलब ये है कि 70 से 105 सीट ये सिक्स क्लास में होती हैं, 10 से लेकर के 30 सीट लगभग ये नाइन्थ क्लास में होती हैं। तो ये, ये कुछ सीट्स के डिस्ट्रीब्यूशन है। आगे रिजर्वेशन के बारे में बात करूंगा, रिजर्वेशन इसमें कई लेवल पे होता है, बात करूंगा कि रिजर्वेशन क्या है। जानते हैं भाई कि फीस कितनी लगती है Sainik School में। देखो फीस रिलेटिवली रिलेटिवली मैं बताऊं कि महंगा होता है ये फीस स्ट्रक्चर जो होता है इनका। देखो इन इस फीस स्ट्रक्चर को मैं दो भागों में बांटता हूं। पहला तो जनरल या फिर डिफेंस कैटेगरी के जो व्यक्ति हैं उनके लिए है, ठीक है। डिफेंस कैटेगरी डिफेंस कैटेगरी को जनरल में क्यों गिना जा रहा है मैं बताऊंगा आगे, क्योंकि इनको जो है ना रिजर्वेशन मिलता है, रिजर्वेशन के साथ साथ इनको स्कॉलरशिप भी मिलती है, तो इसलिए इनको अलग कैटेगरी में हम गिन रहे हैं, बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। एस सी एस टी के लिए अलग कैटेगरी हमने रखा, ठीक है। लगभग लगभग अगर ग्रैंड टोटल की मैं बात करूं तो लगभग लगभग एक लाख चालीस हजार सालाना फीस इनकी है और एक लाख अड़तीस हजार के आसपास इनकी है। वही सिर्फ दो हजार का फर्क है, है ना, सिर्फ दो हजार का फर्क है, लेकिन स्कॉलरशिप मिलती है, बताऊंगा आगे आपको, स्कॉलरशिप मिलती है। तो अब ये फीस जो ट्यूशन फीस है ना, इसमें साल दर साल दस दस परसेंट की बढ़ोतरी होती रहती है, दस दस परसेंट बढ़ता रहता है। इस साल सौ रुपये है तो अगले साल एक सौ दस रुपये, उसके बाद फिर उस पर दस परसेंट बढ़ेगा। तो कहने का मतलब ये फीस बढ़ते रहता है। तो अभी अगर मैं वीडियो रिकॉर्ड करूँ एक लाख चालीस हज़ार है, अगले साल एक लाख पचास हज़ार, साठ हज़ार जो भी हो, तो इस तरह से फीस बढ़ती रहती है, ठीक है। लगभग मान के चलो कि एक लाख पचास, वन पॉइंट फाइव लाख, यानी कि एक लाख पचास हज़ार के आसपास ये फीस रहती है Sainik School के, ठीक है। चलो तो ये तो हो गई। और दूसरी बात यह है कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो सेलेक्ट स्टूडेंट होते हैं ना, जो स्टूडेंट सेलेक्टेड होते हैं Sainik School में, स्टूडेंट उनको स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है। स्कॉलरशिप के ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, वो आप देख लेना। बाकी इसमें मैं बता दे रहा हूँ कि स्कॉलरशिप जो है प्रोवाइड करी जाती है, तो पूरी की पूरी फीस नहीं लगती है, किसी की पूरी फीस लगती है, किसी की उससे कम लगती है और कुछ की तो बहुत ही कम लगती है। तो मैं बताऊंगा, डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी अगर मैं इसको कवर करने लगा। इसका जो entrance exam है वो कंडक्ट कराया जाता है एनटीए के द्वारा, यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा इसको इसका entrance exam जो है कराया जाता है। रिटन एग्जाम होता है, मैंने बताया था स्टेप बताऊंगा आपको। पहला पहला स्टेप है कि रिटन एग्जाम आपका होगा, उस पर मेरिट लिस्ट बनेगी। उसके बाद आपका मेडिकल होगा, समझ लो आप फिट हो कि नहीं, मेडिकली फिट फिट हो कि नहीं आप, वो मेडिकल आपका होगा। तो सेकेंड स्टेप ये है। तीसरे राउंड में इंटरव्यू होगा एंड आफ्टर इंटरव्यू आपको जो है फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी निकलेगी। तो ये तीन राउंड्स हैं, तीन स्टेप्स हैं, पहला रिटन, फिर मेडिकल, उसके बाद से जो है इंटरव्यू आपका होना है, ठीक है।
एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं। क्लास सिक्स का जो एग्जाम पैटर्न है उसकी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जानो कि एग्जाम ड्यूरेशन जो है ढाई घंटे होता है। क्लास छठी का जो पेपर होता है, मैथ्स के अंदर आपके सवाल आते हैं, कुल मिलाकर के पचास क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद देखो चार सेक्शन है, मैथमेटिक्स, जीके, इंटेलिजेंस, लैंग्वेज, चार सेक्शन है, है ना। तो मैथ्स का जो सवाल, मैथ्स के जो सवाल होते हैं उसके पचास क्वेश्चन होते हैं और जीके में उस तरह से पच्चीस, इंटेलिजेंस टेस्ट में जो होते हैं पच्चीस और लैंग्वेज में पच्चीस, ठीक। लैंग्वेज में आप बहुत सारे अलग अलग लैंग्वेजेस इसमें सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब कुल मिलाकर के दस बारह लैंग्वेज ऐसे हैं जिनमें आप सिलेक्शन कर सकते हो। बताऊंगा, एक वीडियो डिटेल बनाऊंगा। इसमें मैं एक जनरल ओवरव्यू ओवरव्यू दे रहा हूं। मैंने बोला था ना आपको कि एक जनरल पर्सपेक्टिव दूंगा कि Sainik school है क्या, क्यों पढ़ाना चाहिए, क्या फीस वगैरह है, क्या प्रोसीजर है, तो ये, ये सारी चीज़ें इसमें मैं बता रहा हूँ। बाकी डिटेल वीडियो, हर एक की डिटेल वीडियो मैं बनाऊंगा, ठीक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर वीडियो देखनी है तो। तो लैंग्वेज जो है, language, intelligence test and G K maths, तो 50, 25, 25 नंबर के इस तरह से होते हैं। जो मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं भाई, उनकी, उनका वेटेज जो होता है वो ज़्यादा होता है, तीन नंबर एक क्वेश्चन का, यानी कि 150 मार्क्स, इनके दो दो नंबर होते हैं इन सारे की। मतलब जीके दो नंबर का एक क्वेश्चन, इंटेलिजेंस टेस्ट दो नंबर का एक क्वेश्चन, फिर लैंग्वेज दो नंबर का एक क्वेश्चन। कुल मिला के बात यह है कि पच्चीस दूना पचास, पचास पचास, तो ये डेढ़ सौ प्लस पचास पचास पचास, ये कुल मिला के तीन सौ नंबर का ये पूरा का पूरा होता है, पूरा एग्जाम तीन सौ नंबर का होता है, राइट। चलो आगे बात करते हैं हम नाइन्थ के बारे में। तो नाइन्थ का जो एग्जाम होता है वो तीन घंटे का होता है। नाइन्थ में क्या क्या होता है, maths, general science, social study, language, intelligence test. School में आकर के चार सेक्शन इसमें भी होते हैं, लेकिन इसमें क्वेश्चन का पैटर्न अलग होता है और क्वेश्चन की मार्किंग स्कीम भी अलग होती है। जैसे देखो मैथ्स के जो क्वेश्चन होते हैं पचास क्वेश्चन होंगे, इंटर जनरल साइंस के पच्चीस और सोशल स्टडीज़ के पच्चीस, लैंग्वेज के पच्चीस और इंटेलिजेंस के पच्चीस। तो इसमें मिला करके अरे कुल पांच सेक्शन है, ओहो हो हो, इसमें तो पांच सेक्शन है भाई साहब। अब देखो पांच सेक्शन है, मैंने चार बोला था ना, ठीक है। तो पचास गुणे चार, देखो मैथ्स का, मैथ्स में जो भी क्वेश्चन होते हैं वो चार नंबर के होते हैं, तो पचास गुणे चार दो सौ नंबर के ये हो गए। जनरल साइंस में जो क्वेश्चन होते हैं दो नंबर के होते हैं, सोशल स्टडीज में जो क्वेश्चन होते हैं वो भी दो नंबर के, लैंग्वेज के क्वेश्चन दो नंबर के और इंटेलिजेंस टेस्ट के क्वेश्चन दो नंबर के। तो कुल मिला के पच्चीस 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 क्वेश्चन ये आते हैं जो कि दो दो नंबर के होते हैं। पचास क्वेश्चन ये आता है मैथ्स का जो कि चार नंबर का होता है, तो कुल मिलाकर के ये दो सौ नंबर ये हो गया, पचास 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 नंबर के ये हो गया, कुल मिलाकर चार सौ नंबर का ये पेपर होता है अपना नाइन्थ क्लास का, ठीक है। बात करते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में। तो एलिजिबिलिटी मैं बताऊं कि क्लास सिक्स के जो विद्यार्थी होते हैं वो क्लास सिक्स के लिए जो प्रिपेयर कर रहे हैं, यानी कि उनकी एज होनी चाहिए दस से बारह साल। दस से बारह साल का भी एज होनी चाहिए। मार्च इकतीस तक जो है ये एज काउंट होता है, यानी कि जिस भी सेशन के लिए आप तैयारी कर रहे हो ना, जैसे दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए तैयारी कर रहे हो तो दो हज़ार इक्कीस बाईस के, दो हज़ार इक्कीस के मार्च इकतीस तक जो है, मार्च इकतीस तक आपका ये एज जो होना चाहिए, उम्र जो होनी चाहिए आपकी दस से बारह साल के बीच में होनी चाहिए, ठीक है, वेरी सिंपल। उसके साथ साथ ये भी होना चाहिए कि जो भी स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर रहा है वो किसी भी एक रिकॉग्नाइज स्कूल में पढ़ता होना चाहिए, यानी कि सिक्स फिफ्थ क्लास में वो पढ़ रहा हो स्टूडेंट, या फिर देखो कभी कभी ऐसा होता है कि फिफ्थ क्लास के बाद सिक्स क्लास के भी स्टूडेंट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब वो कैसे, देखो अगर सपोज करो कि दस दसवां साल जब उसका शुरू हो रहा है तभी उसने अप्लाई कर दिया, तो अगर वो सिक्स क्लास में जब पहुंचेगा तो उसकी उम्र ग्यारह से बारह के बीच में होगी, ठीक है, तो वो अप्लाई कर सकता है। तो एज ही मेन फैक्टर है इसमें, बाकी वो पाँच से कम क्लास में नहीं, ना पढ़ रहा हो, बस ये एक वो उसमें लिमिटेशन है, पांचवीं में पढ़ रहा हो या फिर एक कंडीशन बनता है कि जब वो सिक्स में भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्राइटेरिया है जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। आगे बात करते हैं नाइन्थ क्लास के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो एज जो होनी चाहिए तेरह से चौदह साल के बीच में होनी चाहिए, वही दो साल बढ़ा दो, ठीक है। इसमें सिक्स में क्या था, नहीं तीन साल बढ़ रहा है ना, सिक्स में क्या क्या था कि दस से बारह साल, तीन साल क्लास भी बढ़ रहा है तो तीन साल एज भी बढ़ रही है। देखो तेरह से चौदह साल के बीच में एज होनी चाहिए, ठीक है। और वही बात है कि नाइन्थ क्लास के लिए अगर आप एडमिशन ले रहे हो तो एट्थ क्लास में आप पढ़ रहे हो जब अप्लाई करो तो, ठीक है। अब जो है रिजर्वेशन के बारे में बात करते हैं। ये बहुत जरूरी चीज है रिजर्वेशन के बारे में बात करना, क्योंकि रिजर्वेशन इसमें कई लेवल पे होता है। पहली चीज तो ये कि भाई मान लो सौ स्टूडेंट ने फॉर्म भरा, ठीक है, तो पहले ही रिजर्वेशन हो जाएगा कि सिक्सटी सेवन परसेंट ये होम स्टेट के लिए, होम स्टेट के लिए, और ये थर्टी थ्री परसेंट जो है ये अदर स्टेट के लिए। कहने का मतलब यह है कि अगर मैं यूपी के किसी एक स्कूल में फॉर्म भर रहा हूं, Sainik School में फॉर्म भर रहा हूं, तो सड़सठ सीट जो है वो तो यूपी के बच्चों के लिए रहेगा और तैंतीस सीट जो है वो अदर स्टूडेंट्स के लिए होगा। तो इस प्रकार से रिजर्वेशन पहले स्टेट के बेसिस पे तय हो जाती है। अब उसमें से जो है पंद्रह, साढ़े सात, सत्ताईस, यानी कि ये जो एस सी, एस टी और ओबीसी का जो रिजर्वेशन है अब इसमें से निकाला जाता है। जैसे सड़सठ ये हो गए, अब इसमें से पंद्रह परसेंट किसका रहेगा, एससी का रहेगा, उसके बाद साढ़े सात परसेंट किसका रहेगा, एसटी का होगा, और सत्ताईस परसेंट भैया ओबीसी का होगा। उसके बाद इसमें भी इसी तरह से कि पंद्रह परसेंट एसटी का रहेगा, एससी का रहेगा, ठीक है, और साढ़े सात परसेंट जो है वो एसटी का रहेगा और सत्ताईस परसेंट ओबीसी का रहेगा। तो इस तरह से ये रिजर्वेशन में निकल गया। बाकी जो है पच्चीस परसेंट वो है, मैंने बोला था ना आपको कि जो, जो डिफेंस कैटेगरी के लोग हैं उनके बच्चों के लिए ये रिजर्वेशन मिलता है, तो पच्चीस परसेंट चाहे वो रिटायर हो चुके हों तब भी उनके बच्चों के रिजर्वेशन मिलेगा, पच्चीस परसेंट का रिजर्वेशन डिफेंस कैटेगरी के बच्चों के लिए रहता है, ठीक है। और दस परसेंट जो टोटल सीट्स हैं वो क्ला वो लड़कियों के लिए भरी जाएंगी, दस परसेंट सीट। अब दस परसेंट सीट में दस या तो दस सीट भरी जाएंगी या तो दस परसेंट जो ज्यादा होगा। मान के चलो कि एक सौ बीस सीट खाली है तो दस परसेंट कितना हुआ, बारह सीट हुआ, तो बारह सीट भरी जाएंगी लड़कियों के, लड़कियों के लिए बारह सीट जो है वो रिजर्व होंगी, क्योंकि बारह दस से ज्यादा है ना, जो भी ज्यादा होगा या तो दस, मान लो कि नब्बे सीट खाली है तो नब्बे का दस परसेंट क्या हुआ, नौ हुआ, तो नौ सीट नहीं भरी जाएंगी, इसमें दस सीट भरी जाएंगी, क्योंकि ज्यादा क्या है दस, दस परसेंट या फिर दस सीट जो भी ज्यादा होगा उतनी लड़कियां इसमें आएंगी, ठीक है। तो ये तो रिजर्वेशन का सीन रहा, पूरा रिजर्वेशन का ये मैंने टेबलेट कर रखा है रिजर्वेशन को। चलो फैसिलिटीज के बारे में बात करते हैं कि क्या क्या फैसिलिटीज इसमें है। कंप्यूटर लैब, यस जरूरी चीज, जाहिर सी बात है कि आजकल के जमाने में टेक्नोलॉजी का जमाना है, कंप्यूटर लैब के बिना कैसे काम चलने वाला है, नहीं चलेगा ना। लाइब्रेरी तो भाई, लाइब्रेरी तो एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे जो ज्ञान का भंडार है वो हमारे दिमाग में जो है उतरता रहता है। इंडोर स्टेडियम यहाँ पे होता है, स्विमिंग पूल की फैसिलिटीज होती है, हॉर्स राइडिंग गजब की भाई, ये एक्साइटिंग। स्पोर्ट्स की फैसिलिटी बहुत अच्छी होती है। एमआई रूम यानी कि मेडिकल जहाँ पे आपको फर्स्ट एड का ट्रीटमेंट वगैरह दिया जाता है, वो एमआई रूम यहाँ पे उसकी फैसिलिटीज होती है। क्वालिफाइड फैकल्टीज तो होंगी ही, जाहिर सी बात है कि Sainik School इतने उच्च लेवल की, इतने उच्च दर्जे की शिक्षा आपको मिल रही है तो क्वालिफाइड फैकल्टीज का होना बहुत जरूरी है। एनसीसी भी इसमें है। एनसीसी पता है ना आपको, एनसीसी यानी कि नेशनल कैडेट कोर, तो एनसीसी भी इसमें होता है। एग्रीकल्चर फॉर्म्स वगैरह होते हैं, एनिमल फॉर्म यहाँ पे, क्योंकि ट्रेनिंग ऐसी मिलती है ना कि एकदम जमीनी रूप से ट्रेनिंग दिया जाता है उनको। जैसे हॉर्स राइडिंग कर रहे हैं, ठीक है, हॉर्स राइडिंग और भी स्कूल में थोड़ी ना कराया जाएगा, तो हॉर्स राइडिंग इसमें करा रहे हैं। फिर कभी कभी आपको शूटिंग वगैरह पे ले जाते हैं, उसकी भी ट्रेनिंग, वेपन वगैरह की ट्रेनिंग, तो लॉन्ड्री एक्सेट्रा ये सब फैसिलिटी तो रहती है, बट लेकिन ट्रेनिंग की का जो लेवल होता है ना वो गजब का होता है भाई साहब। तो ये फैसिलिटीज़ मिलती है। सिक्योरिटी की अगर मैं बात करूँ, देखो बहुत सारे गार्जियंस, अगर आप गार्जियन हो देख रहे हो तो लड़कियों के बारे में ज़्यादा लोग कंसर्न रहते हैं कि लड़कियाँ अगर जा रही हैं तो उनकी सिक्योरिटी का क्या मतलब, एक गार्जियन के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो एक थोड़ा सा रहता है कि हाँ सिक्योरिटी वहाँ पे सही रहेगी नहीं रहेगी। तो मैं बताऊँ बहुत ही सिक्योर्ड इन्वायरमेंट है। जब सरकार ने अभी दो तीन साल ही, दो साल तो हुए कि जब लड़कियों का एडमिशन होना शुरू हो गया, इसके पहले तो लड़कियां नहीं जाती थी ना Sainik School में, तो लड़कियों का जब एडमिशन होना शुरू हुआ, जब सरकार ने इस चीज़ को मंजूरी दी, तो उन्होंने इस ये बात ये बात भी बहुत तय की अच्छे से कि भाई उनकी सिक्योरिटी जो है वो मेजर प्रायोरिटी रहेगी, वो इनकी प्रायोरिटी रहेगी। तो अलग से महिला स्टाफ की नियुक्ति कराई गई और लड़कियों की सुरक्षा का उचित प्रबंध किया गया। और इन जनरल अगर मैं बात करूं तो भी सिक्योरिटी बहुत अच्छी होती है। एंट्रेंस एंट्रेंस जो गेट होता है उस पर गार्ड लगे हुए होते हैं और भी पूरे जो पूरा जो कैंपस होता है उसमें गार्ड का एक्टिव विजिलेंस होता है, सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं, तो सिक्योरिटी बहुत होती है। साथ ही साथ बच्चे जो होते हैं, चूंकि आवासीय विद्यालय है तो बच्चे टीचर्स के साथ घुल मिल कर रहते हैं, मतलब टीचर भी इनके साथ होते हैं, तो सिक्योरिटी का कोई कंसर्न है ही नहीं, इशू है ही नहीं, ठीक है। चलो, तो ये मैंने एक जनरल पर्सपेक्टिव दिया आपको Sainik School के बारे में। अगर आप नवोदय, अगर आप सॉरी <laughs> क्योंकि नवोदय विद्यालय की हम लोग तैयारी करवाते हैं ना इस चैनल पे, बहुत दिनों से करवाते हैं ना, तो नवोदय नवोदय निकलता है। तो अगर आप Sainik School की तैयारी कर रहे हैं Class 6th के लिए तो ये कोर्स हमने लॉन्च कर दिया। अब नाइन्थ के लिए भी कोर्स नहीं आया, लेकिन हो सकता है इन फ्यूचर आ जाए, ऐप चेक कर लेना आप। Sainik School का कोर्स जो है ये हमने लॉन्च कर दिया है। DRONE SCHOOL का ऐप डाउनलोड करोगे, उसके अंदर जाओगे तो ये Sainik School का कोर्स आपको मिल जाएगा स्टोर सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो जल्दी से इस कोर्स को ले लो, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो अपनी, जम करके प्रिपरेशन करो, Sainik School को, Sainik School क्लियर करो। All the best for your exam. चलो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।